हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से KAMAL ACADEMIC COACH में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एसएसटी में न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, new kings and kingdoms. तो हमने पहले गुप्ता एम्पायर के बारे में पढ़ा हुआ था। देन उसके ख़त्म हो जाने के बाद उसके बाद बहुत छोटे छोटे kingdoms बने। हर्षवर्धन जो था उसके अंडर बहुत सारे kingdoms थे। हर्षवर्धन के बारे में भी हमने सिक्स क्लास में पढ़ रखा है। देन उसके डेथ के बाद बहुत सारी डायनेस्टीज़ दिखी, बहुत सारी डायनेस्टीज़ बनी। ऐसे एक कॉमन नेम बिलोंग करता था राजपूत, जो कि नॉर्थन इंडिया में था। फाइव सेंचुरीज यानी कि सेवन हंड्रेड से लेके ट्वेल्व हंड्रेड तक राजपूत पीरियड जो था वो बहुत फेमस था नॉर्थन इंडिया में। इसके बारे में मेनली हम पढ़ते हैं डिटेल्स में। तो सेवन सेंचुरी में क्या हुआ, जो kings थे जाने जाते थे बिग लैंडलॉर्ड से या कोई वेरियर चीफ से अपने अलग अलग रीजन्स में उनके सामंत से और सबॉर्डिनेट से उनके सामंत मतलब जो kings के अंडर जो शासन करते हैं या kings के अंडर राज करते हैं दूसरी जगह पे, मतलब दूसरी जगह को एक हेड होता है एक तरीके से, बट किंग के अंडर होता है। सामंत जो थे वो सारी आर्मीज जो थे वो मेंटेन करते थे और किंग को सपोर्ट करते थे। जब कोई वार वगैरह होता था, जब कोई लड़ाइयाँ होती थी, उनमें सपोर्ट किया करते थे। वो अपनी आर्मीज भेजते थे किंग के पास सारी। वो उनके लिए गिफ्ट्स वगैरह भी लेके जाते थे कोर्ट्स में। जैसे जैसे सामंत जो थे उनने पावर गेन किया और वेल्थ गेन किया, तो उनने खुद को महासामंत और महामंडलेश्वरा डिक्लेयर मतलब ये होने से मना कर दिया बिल्कुल। महामंडलेश्वर मतलब एक बहुत बड़ा लॉर्ड किसी भी सर्कल का या किसी भी रीजन का, वो ये होने से मना कर दिया। तो उनके पास बहुत सारी पावर्स आ चुकी थी और वेल्थ आ चुकी थी। एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं कि जैसे राष्ट्रकूट से वो सबॉर्डिनेट थे चालुक्यास के कर्नाटका में, तो मिड एट सेंचुरी में दंती दुर्गा ये एक राष्ट्रकूट चीफ है, उसने चालुक्य को छोड़ दिया और वो किंग बन गया। वो क्षत्रिय नहीं था जन्म से। जो ब्राह्मण थे वो मेनली रिचुअल थे क्यों, और उन्हें बोला जाता था मेनली हिरण्यगर्भ। और दूसरी तरफ कदम मायुषराम और गुर्जरा परिथरा हरिश्चंद्र, ये मेनली ब्राह्मण थे। इन्हें अपने ट्रेडिशनल प्रोफेशंस को छोड़ दिया था और इन्हें किंगडम स्टैब्लिश किया कर्नाटक और राजस्थान में एक सक्सेसफुल फाइट के बाद। तो वहाँ पे न्यू डायनेस्टीज बनी, उन्हें टेम्पल्स बना बनाए, योजनास करा और लैंड जो थे वो ब्राह्मण्स को दिए। अपनी पावर और वेल्थ शो किया करते थे। देन नेक्स्ट बात आती है राजपूत की। राजपूत का ओरिजिन मेनली कंफर्म नहीं था, जो हिस्टोरियंस थे वो उनको सब्जेक्ट वाइजली डिफर करते थे। कुछ राजपूत जो थे वो क्षत्रिय फैमिली के डिसेंडेंट थे, मतलब उनके वंशज थे। कुछ जो थे वो सूर्यवंश के वंशज थे और कुछ को क्लेम किया गया चंद्रवंश के। के बाद ये बोला गया जो राजपूत से वो मेनली अग्निकुल से बिलोंग किया करते थे। अग्निकुल एक ओरिजिन है जो कि डिवाइड करता है राजपूत को चार क्लैंस में। नाम थे उनके मेनली प्रतिहारा, परामर, चालुक्य जिसे बोल सकते हैं सोलंकी और चौहान। फ़ेमस राजपूत डायनेस्टीज थी, उन्हें रूल किया एट सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी तक। और डायनेस्टीज थी मेनली प्रतिहार जो थे वो गुजरात और कन्नौज के थे ब्राह्मण मालवा के, चंदेल्स जो थे खजुराहो के थे, चौहान अजमेर में, गुहिल्स मेवाड़, सोलंकीस काठियावाड़, तोमर्स हरियाणा दिल्ली के। प्रतिहार्स थे, उनने अपनी पावर इतनी बढ़ा ली थी अवंती में, जो कि जोधपुर के पास है। अपनी पहली पावर बढ़ाई अरब को डिफीट करने के बाद, जो जो कि सिंध के ऊपर रूल कर रहे थे। ग्रेट रूलर थे नागभट सेकंड, जो कि कन्नौज में पकड़े गए थे। एडी सेवन ट्वेंटी फाइव की बात है। और उसने रूल किया, कंटिन्यू रूल किया 2019 तक। Then प्रतिहार ने रूल किया गुजरात के ऊपर और राजस्थान के साउथ वेस्ट पार्ट में। कन्नौज और मिहिर भोज जो थे वो बहुत बड़े रूलर थे प्रतिहार डायनेस्टी के। Then Chandel जो थे उन्हें रूल किया था बुंदेलखंड रीजन में सेंचुरी में। Then tenth century में उनके जो रूल थे वो बढ़ के हो गए, उनके जो रीजन्स के जो रूल थे वो बढ़ गए। नर्मदा जो कि साउथ में है और यमुना जो कि नॉर्थ में है, इन सब के बीच में रूल किया करते थे। चौहान जो थे then वो स्टैब्लिश उनके किंगडम स्टैब्लिश हुए अजमेर में एट्थ सेंचुरी में ही। Then उन्हें दिल्ली में रूल किया, से छीनकर दिल्ली ट्वेल्थ सेंचुरीज में रूल किया। Then सोलंकीज जो थे वो शेफ थे प्रतिहार्स के, जिन्हें डिक्लेयर कर दिया था उनकी इंडिपेंडेंस टेंथ सेंचुरी के बीच में। हरियाणा के तोमार्स और दिल्ली के वो बहुत छोटे रूलर्स थे जो कि प्रतिहार्स के अंडर थे। इन्हें भी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दिया था ट्वेल्थ सेंचुरीज में, जब प्रतिहार्स जो थे बहुत वीक हो गए अपनी फाइट कंटिन्यूस फाइट करते करते, लड़ते लड़ते then वो वीक हो गया प्रतिहार्स जो थे। Then Rajput को छोड़ के और भी पावरफुल रूलर्स थे एट्थ से लेके ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में, जो थे मेनली राजपूत और चोलास जो थे वो डिकेन और पल्लास में थे बंगाल में। नॉर्थ वेस्टर्न पास्ट में अरब्स भी देखने को मिलते हैं। तो ये सारे kings जो थे एक ही तरीके से रूल करते थे। पहले वो अपनी पावर दिखाते थे, अपनी रिसोर्सेज दिखाते थे और उनकी जो कॉर्टियर्स होते थे, जो सेल्फिश और ग्रीडी कॉर्टियर्स होते थे, वो उनकी प्रेज करते थे, उनकी तारीफ किया करते थे उन किंग की, झूठी झूठी तारीफ किया करते थे, पावर्स दिखाते थे झूठी वाली, विजडम दिखाते थे झूठे वाले। kings जो है वो अपनी पावर्स भी शेयर करते थे सामान्स के साथ और पीजेंट्स के साथ, ट्रेडर्स के साथ, ब्राह्मण्स के साथ। तो ये शो करते थे कि उनके पास बहुत हाईएस्ट से हाईएस्ट पावर है उनके पास। जैसे कि महाराजा अधिराज जो है kings के भी kings थे, वो भावना चक्रवर्ती, ये तीनों वर्ल्ड्स के kings थे, तीनों वर्ल्ड्स के लॉर्ड्स थे। ये सारे स्टेट जो थे वो टैक्स कलेक्ट करते थे, रेवेन्यू कलेक्ट करते थे कैश की फॉर्म में, ट्रेडर से भी रेवेन्यू कलेक्ट करते थे। और कभी-कभी जो लॉर्ड्स होते थे जो लैंड के ओनर होते थे उनसे भी कलेक्ट किया करते थे, तब उनको रेंट पे करना पड़ता था। जो भी रिसोर्स जो टैक्स के थ्रू कलेक्ट किए जाते थे वो यूज़ किए जाते थे फाइनेंस में, एडमिनिस्ट्रेटिव नेटवर्क बनाने के लिए, मेंटेनेंस के लिए, आर्मी की, फोर्ट्स और टेम्पल्स कंस्ट्रक्ट करने के लिए। नेक्स्ट आता है प्रशस्तिज एंड लैंड ग्रांट्स। तो जो मेनली मोस्ट प्रशस्तिज होते थे वो इंस्क्रिप्शंस में मिलते थे, यूजुअली पिलर्स में या वॉल्स में जो डिजाइन्स वगैरह बनी रहती है, जो कि इसमें डिटेल्स वगैरह रहते हैं, उसमें प्रशस्तिज मिलते थे। वॉल्स वगैरह पे जो फॉल्स स्टेटमेंट वगैरह होते थे वो मेनली ये शो करते थे कि उससे जो पीपल थे या कोई पड़ोसी देश वगैरह राजा थे जो वहाँ रूल करते थे वो डर जाएँ, उससे पावर शो होती थी। kings जो थे वो ब्राह्मण्स को रिवार्ड करते थे, उन्हें गिफ्ट करते थे, लैंड गिफ्ट करते थे उन्हें, और ये चीज़ रिकॉर्ड की जाती थी कॉपर प्लेट्स पे, और वो प्लेट्स मेनली उनको दी जाती थी जिनने लैंड रिसीव करी है। तो जो लैंड की बाउंड्रीज थी, जहाँ पे लैंड का पूरा कंटेंट होता है, ट्री, वेल्स, कैनाल्स, टैंक्स, सब भी कॉपर प्लेट पे छापा जाता था। ये भी स्टेट किया जाता था कि लैंड रिसीवर ने क्या किया है लैंड पे, हाउस बिल्डिंग हाउसेस किए हैं, यानी कि घर बनाए हैं, वेल्स के लिए डिग किया है, कुआँ खोदा है, कैनाल्स बनाए हैं, ट्रीज को प्लांट किया है, या और भी बहुत कुछ। ट्वेल्थ सेंचुरी में जो कल्हाना था, एक पोइट है, उनने किंग की पूरी हिस्ट्री लिखी थी जिनने कश्मीर के ऊपर रूल किया है। एक लॉन्ग संस्कृत पोएम है राजा तरंगिनी इस नाम से है। तो उन्होंने हर तरह की वैरायटी यूज़ की है हिस्टोरिकल सोर्सेज की, जो भी पुरानी हिस्ट्रीज है उन सब चीज़ के अकाउंट्स है, डॉक्यूमेंट, इंस्क्रिप्शन, ये सब चीज़ यूज़ किया है। देन पहले नेबरिंग कंट्रीज में अटैक करना, अपना किंगडम बनाना, उसको अपने कंट्रोल में लेना, ट्रेड करना उनके रूट्स पे, उस टाइम पे ये होता था। लेकिन कुछ बहुत बड़े और फेमस वॉर्स होते थे अपने वेल्थ के लिए, और उससे एम्पायर्स एस्टेब्लिश्ड हुए। पहला आता है tripartite struggle for Kannauj. Kannauj के लिए ये स्ट्रगल हुआ था के रूलर का पूरा कंट्रोल जो था वो गंगा वैली रीजन पे था, जो कि एक बहुत फर्टाइल रीजन है। यहाँ पे ट्रेड की फैसिलिटीज बहुत ज़्यादा थी क्योंकि यहाँ रिवर्स था, तो यहाँ वाटर वेज के थ्रू क्या ट्रेड आते जाते सब ट्रेड करते थे मेनली। सिटी थी ये बहुत रूलर्स के थ्रू अट्रैक्टेड हुई, बहुत लोग इसके लिए लड़े भी। तो तीन kingdoms थे जो कि इस स्ट्रगल में इन्वॉल्व हुए थे, वो थे प्रतिहार्स, राष्ट्रकूट्स और पल्लास। के तीनों पार्टीज जो थे लॉन्ग ड्रॉन कॉन्फ्लिक्ट में थे, इसीलिए इसको मेनली त्रिपार्टाइट स्ट्रगल बोला जाता है। ये कुछ सेंचुरी तक ही चला था, 780 टू 910। Then Turkish के लोग आए इंडिया में, जो पहला अरब आया इंडिया में जो जिसने सिंध को ऑक्यूपाई किया 712 सीई में, वो थे मेनली मोहम्मद बिन कासिम। एंड ओवरऑल बाहर के लोग भी यहाँ पे इंडिया पे कब्जा जमाना चाहते थे, क्योंकि इंडिया जो था मेनली पहले बहुत ज़्यादा रिच था, जो भी सारे सामान या कुछ कोई भी मटेरियल होता था सब कुछ इंडिया में मिलता था। एंड सुल्तान महमूद गजनी जो कि अफगानिस्तान के रूलर हैं 1997 से लेके 1030 तक के। गुजरात में जो सोमनाथ टेम्पल है उनने 17 टाइम्स लूटा है। पहले के टाइम पे क्या हुआ करता था, मंदिरों वगैरह में सब कुछ रखा जाता था, पूरी वेल्थ जो होती थी सब कुछ मंदिर में ही रखी जाती थी।
तो बाहर के लोग जो आते थे सबसे पहले अटैक जो करते थे वो मंदिर में ही करते थे और पहले जो टेम्पल्स बने होते थे वो मेनली सोने वगैरह से बने होते थे, उसमें डायमंड्स वगैरह लगाए जाते थे, इसलिए वो सब पहले अटैक वहीं करते थे। आता है बैटल्स ऑफ टेरेन। तो जो चौहान थे जिनने राज किया था 1975 से लेके 1192 तक, या चाहमान्स जैसे बोला जा सकता है, ये मेनली रिफर करते थे अजमेर के चौहान्स और दिल्ली के चौहान्स थे। चौहान डायनेस्टी पाई गई थी लगभग एटीन सेंचुरी में और इलेवेंथ सेंचुरी में उनके जो किंग थे अजय देव, उनके जो किंग थे अजय देव, उनने जीत हासिल की अजमेर में और दूसरे रूलर थे विशाल देव जिन्हें 1158 से लेकर 1164 तक शासन किया। उनने दिल्ली पे जीत हासिल की। शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी जो थे उनने गजनी का सिंहासन हड़प लिया था अफगानिस्तान में, ये 1173 की बात है। देन उनने पहला अटैक किया 1175 में और उनने मुल्तान और सिंध को भी हरा दिया था, फाइट में कैप्चर कर लिया था उनको। तो दो सेपरेट अटैक हुए थे 1178 में। देन वो बहुत बुरी तरह हारा था राजपूत के हाथों, जो कि गुजरात के रूलर थे। लेकिन उसे लाहौर में जीत हासिल हुई थी मुस्लिम रूलर से। उसके बाद उसने अपना निशाना क्या है दिल्ली पे लगाया था। फिर उसके फर्स्ट टाइम पे नाइनटीन नाइन, 1191 में मोहम्मद गौरी जो था बहुत बुरी तरह हारा था और इंजर्ड भी हुआ था अपने फर्स्ट बैटल ऑफ टेरेन में, जो कि पृथ्वीराज चौहान के थ्रू हुआ था। देन मोहम्मद गौरी जो था वो दोबारा आया 1192 में। टेरेन के सेकंड बैटल में उसने हराया और उसे पृथ्वीराज चौहान को मार दिया। तो अजमेर और दिल्ली थे वो टर्किश के हाथ में पहुंच गए। देन 1194 में जयचंद्र गहादावला कन्नौज का था, जिसने पहले मोहम्मद गौरी में हेल्प की थी और जो कि डिफीटेड हुआ था, हार गया था और मारा गया था। देन 1196 में ग्वालियर जो थे और, और भी जो kingdoms थे वो टर्किश के अंडर आ गए सारे। सारे स्मॉल kingdoms के रूलर्स को हराया था और एक दिल्ली सुल्तानेट का फाउंडेशन हुआ था। देन देन बात करते हैं यहाँ केस स्टडी की, जो कि चोलास के बारे में है। आज जो था वो बहुत पावरफुल किंग था साउथ इंडिया का। तो चोला डायनेस्टी थी वो मेनली के द्वारा फाउंडेड की गई, जो कि थंजावुर की कैपिटल थी। एक एंशिएंट चीफ फैमिली से बिलोंग करता था चोलास की मयूर में, और उसने कावेरी डेल्टा लिया था, उस पर जीत हासिल की थी मुतेरियार से। वो पल्लव किंग से सबॉर्डिनेट थे कांचीपुरम में। जो परांतक वन है जिनने 907 से लेकर 953 तक राज किया था, उसने पांड्या को हराया था। उन्होंने मदुरई के ऊपर भी जबरदस्ती वाला जमा लिया था। तो जो राजा राजा वन था जिनने नाइनटी, अ, 985 से लेके 1016 तक शासन किया था, कैलाश पे भी कब्जा जमा लिया था। देन उसके बाद वो ईस्टर्न चालुक्य किंगडम में भागे की, और उसके बाद लक्षद्वीप का आइलैंड जो था वो भी उनने कैप्चर कर लिया था, उन पे भी राज शासन कर लिया था, मालदीव्स का भी।
Then Rajendra one जो थे, उनने 1016 से लेके 1044 तक शासन किया, जिनने चोला का, चोला किंगडम जो था, उनका ट्रांसफॉर्मेशन किया माइटेस किंगडम में, इंडिया में ही इलेवेंथ सेंचुरी के बीच में ही। Then उसके बाद उन्होंने अपने अंडर में मिलिट्री कैंपिंग्स ले ली, जो कि नॉर्थ की तरफ़ थी, और रिवर गंगा को क्रॉस किया, जहाँ पे उनने दो नॉर्थन kingdoms को हराया था। ये उनकी विक्ट्री थी। उन्होंने वहाँ पे जीत हासिल की और उन्हें वहाँ का टाइटल गंगाई कोंडा दे दिया। उन्होंने श्रीलंका पे भी ज़बरदस्ती कब्जा किया। सुपरमेसी एस्टैब्लिश की पांड्या के ऊपर, पाला किंग्स के ऊपर। Then उन्हें कमर्शियली कॉन्टैक्ट्स इन सबको एक्सपेंड किया, इन सबको बढ़ाया मालय पेनिनसुला के साथ साउथ ईस्ट एशिया में। Then उनने उनकी कैपिटल इस्टेब्लिश की थंजावुर के पास और उन्हें नाम दिया गंगाई कोंडा चोलापुरम। फिर एक जो चाइनीज़ ट्रेवल था चाओजू कुआ, वो थंजावुर पहुँचा 1178 में। उनने लिखा था कंट्री थी, यानी कि चोला कंट्री थी, वो लड़ाई पे थी किंगडम के साथ। गवर्नमेंट ने लड़ने के लिए सिक्सटी थाउज़ेंड एलिफेंट्स भेजे थे। एलिफेंट्स जो थे वो सेवन या एट फीट लंबे थे। जब वो लड़ते थे तो सारे एलिफेंट्स क्या है हाउसेस कैरी करते थे अपने बैक पे। और ये जो हाउसेस होते थे उसमें सोल्जर्स बैठे होते थे जो कि एरो को शूट करते थे बहुत लंबे लंबे रेंज तक, जो कि सारे फाइट करने में हेल्प करता था। तो ये मेनली क्या थी, हमारी चोला आर्मी थी ये सारी। इसके बारे में लिखा था एक चाइनीज़ ट्रेवल ने चाओजू कुआ। Then next आता है यहाँ पे आर्किटेक्चर एंड ब्रॉन्ज स्कल्पचर। तो जो राजा राज वन था उनने बृहदेश्वर टेंपल बनवाया था, जिनको राजेश्वरा टेंपल के नाम से भी जाना जाता है थंजावुर में। राजेंद्र वन जो थे उनने टेंपल बनवाया था गंगाई कोंडा चोलापुरम, वहाँ पे टेंपल बनवाया था। और जो दो, दोनों टेम्पल्स थे वो जाने जाते थे बहुत अच्छे आर्किटेक्ट और स्कल्पचर के लिए, मतलब बहुत अच्छा सुंदर बना हुआ था ये। चोला टेम्पल्स के आसपास सारे सेटलमेंट्स बढ़े, ये जो सेंटर्स थे यहाँ पे क्राफ्ट प्रोडक्शन बढ़ा यहाँ पे। टेम्पल्स जो होते हैं सिर्फ वो वर्शिप के लिए नहीं थे वहाँ पे, तो और वहाँ पे हब्स थे इकोनॉमिक सोशल कल्चर लाइफ के, मतलब वहाँ पे सेंटर्स थे इन सब चीज़ों के। और स्पेशलिस्ट भी वहाँ पे वर्क करते थे टेंपल में, जो कि वहीं रहते थे उसके पास ही, जो प्रीस्ट होते थे, गार्लैंड मेकर्स होते थे, म्यूजिशियंस थे, डांसर्स थे। टेम्पल्स जो थे वो लैंड के साथ प्रोवाइड किए जाते थे। तो ये मेनली रूलर्स के द्वारा दिए जाते थे बहुत बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स को। वहाँ पे ब्रॉन्ज इमेजेस को बनाना है, ब्रॉन्ज के स्टैचूज को बनाना वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट था पूरे क्राफ्ट्स के अमंग जो कि टेंपल से कनेक्टेड थे। तो चोला ब्रॉन्ज इमेजेस थे वो कंसिडर्ड किए जाते थे, वर्ल्ड में सबसे लास्ट फाइनल्स कंसिडर किए जाते थे। इमेजेस जो थे, इमेजेस जो थे वो मेनली डाइटीज के बनाए जाते थे, मतलब देवी देवता के बनाए जाते थे, और कभी-कभी डिवोटीज के भी बनाए जाते थे जो उनकी वर्शिप किया करते थे, उनकी पूजा किया करते थे। Then next topic आता है agriculture expansion with irrigation agriculture, मतलब एग्रीकल्चर लैंड का पूरा ग्रोथ होना। जो तो जो परांतक वन थे उन्हें पांड्यास को हराया था, लेकिन वो कृष्ण टू के द्वारा हार गए थे राजपूत में, राजपूत डायनेस्टी के। Then उनको रियलाइज हुआ था कि वो सक्सेसफुल हुए थे वार में और एक स्ट्रॉन्ग किंगडम थे।
तो इसको बनाने के लिए, ऐसे kingdoms को बनाने के लिए पीपल्स जो थे, उनके पास फ़ूड होना चाहिए था लाइफ होनी चाहिए थी। तो इसके लिए उनने और उनके जो उत्तराधिकारी होते थे, उनने एग्रीकल्चर पे जोड़ दिया मतलब एग्रीकल्चर को बढ़ाने के लिए ज़ोर दिया। इससे क्या है, सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड होती थी एग्रीकल्चर को इंकरेज करने के लिए। ये कैनाल्स बनाते थे, टैंक्स बनाते थे इरिगेशन पर्पज़ के लिए। ने ये इंश्योर किया था कि वहाँ पे कोई भी वाटर जो है वेस्ट नहीं किया जाएगा। जो है एम्बैंकमेंट्स बनाए गए थे डेल्टाज रीजन में, जो कि डेल्टाज रीजन में बनाए गए थे, वो फ्लड्स वगैरह को प्रिवेंट करने के लिए बनाए गए थे। ह्यूज बहुत बड़े बड़े टैंक्स जो थे वो बनाए गए थे रॉकी प्लेट्यू रीजन में रेन वाटर को कलेक्ट करने के लिए। और कुछ अंडरग्राउंड वाटर के एरियाज में, मतलब मेनली डेल्टाज में, वेल्स जो है कुएँ खोदे गए थे। रूलर्स ने भी और जो विलेज के जो एल्डर्स वगैरह होते थे उनने बहुत इस एक्टिव, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लिया इस चीज़ में, एग्रीकल्चर वर्क को सारा, इरिगेशन वर्क को सारा मैनेज करने के लिए, लेबर और रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करना, सारे वर्क्स को मेंटेन करना और डिसाइड करना कि कितना वाटर शेयर किया जाएगा। आइस गेट्स बनाए गए, जल मार्ग बनाए गए, सारे वाटर को आउटफ्लो करने के लिए, टैंक में जाने के लिए चैनल्स बनाए गए थे जिनको जो कि फील्ड्स में इरिगेट होते थे। नेक्स्ट आता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन. तो जो सेटलमेंट्स या विलेजेस होते थे पीजेंट्स के, उन्हें मेनली बोला जाता था और तो जो ग्रुप्स थे ये सारे विलेजेस के, सारे बहुत सारे लार्ज यूनिट्स फॉर्म करते थे जिन्हें बोला जाता था नाडु। और जो रीजन रिच पीजेंट्स होते थे, जो अमीर आदमी वगैरह होते थे वेला कास्ट के, वो कंट्रोल करते थे सारे अफेयर्स को, नाडु के सारे अफेयर्स को सुपरविजन के अंडर, सेंट्रल चोला गवर्नमेंट के सुपरविजन के अंडर ये सब कुछ कंट्रोल किया करते थे। तो जो विलेज काउंसिल होता था और जो नाडु काउंसिल होता था वो बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव परफॉर्म करते थे, उसके फंक्शंस परफॉर्म करते थे। उसमें जस्टिस और टैक्स को कलेक्ट करना हुआ करता था। तो जो चोला kings थे उनने कुछ लैंड ऑनर्स टाइटल्स दिया, लाइक अरियार जो होते थे, और उन पे इंटरेस्ट किया जाता था सारे इंपॉर्टेंट ऑफिस पे, सेंटर पे। उसके बाद जो प्रियांडू नाम का लैंड था वो कल्टीवेशन के लिए दिया गया था कॉमन पीपल्स के लिए, जो कि टेरिटरी का कुछ ज़्यादा पार्ट कवर करता था। वहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्रह्मदेय और ब्रह्म सेटलमेंट थे कावेरी वैली में, जो कि एक लैंड का ही नाम है। और सारे जो ब्रह्मदेय थे वो देखे जाते थे सभा के द्वारा, असेंबली के द्वारा, जो उनके लैंड ऑनर्स थे उनके द्वारा। Then inscriptions जो थे उत्तरामेरूर में, जो चिंगलपुर डिस्ट्रिक्ट में है, तमिलनाडु में, ये सब क्या है डिटेल्स प्रोवाइड करते थे, जो कि सभा करती थी सारी, जो भी सभा ऑर्गेनाइज करती थी वो सारे डिटेल्स जो थे वो इंस्क्रिप्शन में लिखे जाते थे। सभा की एक सेपरेटेड कमेटीज होती थी कि वो इरिगेशन वर्क्स को देख सके, उसके गार्डन्स को देख सके, टेम्पल्स को देख सके। और इन कमिटीज़ के जो मेंबर्स होते थे वो सिलेक्ट होते थे लॉटरी सिस्टम से। जैसे आज के टाइम पे जो लॉटरी सिस्टम होता है वो वैसे ही वहाँ उस टाइम पे था, तो उसी के थ्रू सिलेक्ट होते थे। सब वहाँ पे क्या है, सुपीरियर सोचते थे खुद को। जो भी असेंबलीज के डिसीजन होते थे वो सब डिटेल्स में रिकॉर्डेड होते थे इंस्क्रिप्शंस में या टेम्पल्स की वॉल्स में। तो टाउन्स में जो नगरम्स होते थे यानी कि जो ट्रेडर्स होते थे वो भी ओकेजनली फंक्शंस परफॉर्म किया करते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस परफॉर्म किया करते थे। तो इंस्क्रिप्शन इन सब चीज़ के बारे में नहीं बताता, उनके ऑर्डिनरी मैन वुमेन्स के रहने सहने के बारे में नहीं बताता। पेरिया पुराणम एक ट्वेल्थ सेंचुरी तमिल वर्क है जो बताता है उनके जो स्मॉल हट्स के अंदर जो रहते हैं, जो झोपड़ी वगैरह के अंदर जो रहते हैं उनके बारे में बताता है, उनके रहने सहने के बारे में बताता है। को पुलियास बोला जाता था या आउटकास्ट बोला जाता था कास्ट के द्वारा। और ये सारे जो थे वो पिटेबल पॉवर्टी में थे, चिल्ड्रंस, वुमेन्स, मेंस, ये सब बिजी थे एनिमल्स के साथ खेलने के लिए, सिंगिंग के लिए और भी अपने कोई भी काम वगैरह में। ये जो लोअर कास्ट के पीपल होते थे ये उस चीज़ में बिजी रहते थे मेनली।